Hello and welcome to the studio members. नौकरी यानी इन्फो एज को आज के दिन हम trade कर रहे हैं और इसके अंदर ऑलरेडी हमने अपनी एक पोजीशन ली है, जस्ट अभी इसके अंदर पोजीशन ली है। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ट्रेड बुक ओपन करके हम यहाँ पर देखेंगे अपनी एंट्री पॉइंट्स और स्टॉप लॉसेस हमें कहाँ पर लगाने हैं, इसको आइडेंटिफाई करेंगे, बिकॉज अभी हमने इसके अंदर अपने स्टॉप लॉसेस नहीं लगाए हैं। सो पासवर्ड ओके एंटर कर चुके हैं हम लोग और पोजीशन बुक ओपन करते हैं जल्दी से। सो इसके अंदर जस्ट अपनी एक एंट्री बनी है five two double four point five zero पर, इसको कॉपी कर लेते हैं, paste five two double four point five zero five zero. Okay, just ये अपना एंट्री पॉइंट है। अभी हमने इस कैंडल के फॉर्म होने से पहले हमारी यहाँ पर एक एंट्री कंफर्म हुई। ओके, एंड स्टॉप लॉस जो हम इसके अंदर लगाएंगे अपना फाइव टू सेवन टू का मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। तो जल्दी से एक स्टॉप लॉस यहाँ पर हम लोग पुट करते हैं अपना square of N S C S L market control V five two seven two, perfect, stop loss लग चुका है। ऑर्डर बुक में जाकर के एक बार कंफर्म करते हैं। परफेक्ट, 150 क्वांटिटीज़ का फाइव टू सेवन टू पर मेरा एक पेंडिंग ऑर्डर बाई का ऑर्डर लगा हुआ है और सेल साइड में हमने 150 क्वांटिटी का ऑर्डर लगाया है five two double four point five zero का। ओके, सो पूरी तरह से अपना एक ट्रेड सेटअप आज के लिए तैयार है एंड अभी हम अपने इसके अंदर बने हुए अपनी ट्रेड को होल्ड कर रहे हैं और मूवमेंट ऐसी उम्मीद है इसके अंदर की कि बजाज फिनांस, बजाज फिनसर्व, मारुति की तरह ये भी एक काफ़ी वैल्यूएबल स्टॉक है और इसके अंदर भी जब कैंडल्स बनती हैं, बेशक वो छोटी कैंडल्स होती हैं बट काफ़ी ज़्यादा वेटेज की कैंडल्स होती हैं। बट इन्फो एज से हमें ये उम्मीद है कि आज एक ठीक ठाक टारगेट हमें इन्फो एज दे करके जा सकता है। अभी आ जाते हैं सीधे इन्फो एज पर। अब लोअर टाइम फ्रेम्स पर तो ये अपना एंट्री और स्टॉप लॉस का पॉइंट हो गया। अभी हम लोग चलेंगे सीधे हायर टाइम फ्रेम पर। हायर टाइम फ्रेम पर कुछ एक कॉन्सेप्ट्स हैं जिसको अच्छी तरह से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, उसको देखेंगे। एंट्रीज, स्टॉप लॉस, टारगेट्स, इन तीनों पॉइंट्स को निकालने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, हम उन फैक्टर्स के ऊपर नज़र डालेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। अब हम चलेंगे इन्फो एज के चार्ट के ऊपर। इन्फो एज में देखिए क्या हो रहा है कि ये स्टॉक मेरा लगातार दो दिन से नीचे की दिशा में गिर रहा है। अब देखिए इस स्टॉक को लास्ट टू डेज से भी हम देख रहे हैं तो ये गिर ही रहा है एंड अगेन एक हाई लगा देने के बाद में अगर हम इसको जज करते हैं, एनालाइज करते हैं, down and up, again down, ये देख रहे हैं प्राइस कहाँ से मेरा फॉल हो रहा है, यहाँ से फिर से फॉल हुआ, फिर से ये एक साइडवेज में, बिकॉज ये जो साइडवेज के मूव होते हैं ना, ये स्ट्रॉन्ग है या वीक है, ये हमें वॉल्यूम्स के माध्यम से पता चलता है। और जो बॉडी होती है प्राइस की, यानी कि प्राइस की बॉडी लैंग्वेज से हमको पता चलता है कि प्राइस मेरा स्ट्रॉन्ग है या वीक है। हमें यहाँ से कहीं भी कोई स्ट्रॉन्ग बुलिश मोमेंटम शो नहीं हो रहा है। इस चीज़ से हमें क्या समझ में आता है कि प्राइस के अंदर अगर हम शॉर्ट करते हैं तो हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेंगी और अगर हम बाई करते हैं तो बहुत ज़्यादा चांस है कि प्राइस हमारा या तो साइडवेज रह सकता है या फिर जितनी स्पीड से नीचे की दिशा में गिर सकता है उससे कम ही स्पीड में ये अपसाइड की तरफ जा सकता है। इसके अंदर तलाश थी हमको किसी एक अच्छे मूव की।
अब देखिए इसने क्या किया है, प्रीवियस कुछ सपोर्ट्स, जिन सपोर्ट्स को इसने ब्रेक करने की, जैसे कि प्राइस मेरा डाउन साइड के यहाँ से देखिएगा। अच्छा, इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। हम कुछ लाइंस मार्क करते हैं, जैसे प्राइस मेरा अप से यहाँ से चलिए मान लेते हैं कि प्राइस और भी अप से आया है, यहाँ से ये यहाँ तक गिरा, अप गया, ये अगेन ये वाला मोमेंटम। अब देखिए इस एक मूवमेंट को अच्छे से रीड कीजिए। हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं कि एक लो लगा था, लो के बाद में एक हाई, वापस से देखिए प्राइस ने लो लगाया और अपने लोस को प्रोटेक्ट कर लिया गया। ये ये वाली जो कैंडल हमारी बनी है थर्ड ऑफ नवंबर की कैंडल, ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल है। बिकॉज इसको समझिएगा, क्योंकि इस कैंडल ने कोशिश की थी, या ये वाला जो मूवमेंट था हमारा, ये वाला मूवमेंट डाउन साइड की तरफ फर्स्ट ऑफ नवंबर से लेकर के थर्ड ऑफ नवंबर का मूवमेंट, कहीं ना कहीं इसने कोशिश की थी कि प्राइस अपने इस लो को ब्रेक करे, बट प्राइस ने क्या किया है, हमारी ये वाली जो कैंडल है यहीं से सपोर्ट लेकर के ये अपसाइड की तरफ चला गया। प्राइस ने इस कैंडल को ब्रेक नहीं किया, ये वाली कैंडल मेरी प्रोटेक्ट हो गई। ब्रेक करने की कोशिश किसने की थी, इस वाली कैंडल ने। ये दोनों ही कैंडल इंपॉर्टेंट हो गई मेरे लिए, इनको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी होता है। प्राइस में किस जगह पर ये बन रही है आपके charts के ऊपर, यहाँ पर वॉल्यूम्स क्या इंडिकेट कर रही हैं आपको, वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं नीचे, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। इनका अलग अपना एक प्राइस का साइंस होता है, इसको समझना ज़रूरी हो जाता है। इतनी सी चीज़ आई होप कि समझ में आई होगी। प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिरा, अब गया और अब से फिर ये डाउन, यहाँ से प्राइस मेरा फिर से अप। अगेन देखिए इसने क्या किया कि सबसे पहले इसने अपना ये वाला सपोर्ट ब्रेक किया, सपोर्ट ब्रेक कर देने के बाद में नेक्स्ट जो सपोर्ट था इसको भी ब्रेक कर दिया। मतलब ये वाला थर्ड ऑफ नवंबर का लो जैसे ही ब्रेक हुआ, प्राइस ने अपना ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर का लो उसके बाद में ब्रेक कर दिया। अब इस वाले फैक्टर का यूज़ हमें यहाँ पर कैसे करना होगा, फिर से हम ये मार्किंग अपनी कंटिन्यू करते हैं, high low high low, again ये हाई, अगेन ये लो। इतनी सी चीज़ देखिए, यहाँ पर प्राइस ने क्या किया था, अपना एक हाई यहाँ पर लगाया था, ये हाई लगाया था, बिकॉज इनका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है कि जब आपको एंट्री कैलकुलेट करनी हो, अपने स्टॉप लॉसेस को कैलकुलेट करना हो, एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना हो, एक ये लो लगा, एक ये हाई लगा, ये इंपॉर्टेंट हो गया था मेरे लिए। इसी तरह से एक ये मेरा लो, एक ये वाला लो, ये दोनों ही लोज मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। जब हम इनको मार्क कर लेते हैं, यानी कि मेरे लिए एक कैंडल इंपॉर्टेंट हो गई फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल, फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल का हम यहाँ पर लो मार्क कर लेंगे। प्राइस कल मेरी इस रेंज के नीचे निकलने की कोशिश किया था और ये अप में जाकर के क्लोज हो गया। अब जो ये निकल सकता है वो नीचे की दिशा तक निकल सकता है। मतलब प्राइस ने देखिए क्या किया है, हमारी कल की ये वाली कैंडल, ये शायद तीन बजे की कैंडल है, तीन बजे की कैंडल ने हायर टाइम फ्रेम की एक सपोर्ट को ब्रेक करने की कोशिश की थी। अगेन यहाँ से प्राइस के अंदर मूव आया और प्राइस मेरा अप साइड की तरफ टर्न हो गया।
हमारा तीन बजे की कैंडल ने जो लो लगाया है, ज़रूर यहाँ पर कुछ ना कुछ होगा। इसी वजह से प्राइस मेरा यहाँ से अप साइड की तरफ मूव हो गया और अपनी रेंज के अंदर जाकर के इसने क्लोजिंग कर दी। मतलब यहाँ पर एक लो लगाया और अप में जाकर के क्लोजिंग कर दी हाई टाइम फ्रेम की रेंज पर, यानी कि सपोर्ट के ऊपर जाकर क्लोज कर दिया। देखिए अब ये जो सपोर्ट लाइन है ये इंपॉर्टेंट जोन बन गई मेरे लिए, और इसके बाद में कल तीन बजे की कैंडल ने जो लो लगाया था ये इंपॉर्टेंट जोन बन गया मेरा। ये दो चीज़ें याद रखिए, ये कहीं अलग से नहीं आई, जस्ट क्या कर रहे हैं हम लोग, कैंडल्स की बॉडी लैंग्वेज को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और उसके लिए जो मदद ले रहे हैं अपनी वॉल्यूम्स की मदद ले रहे हैं। इसको हम ऑफ कर देंगे। ओके, अब देखिए यहाँ पर मार्केट ने खुलते ही क्या किया है, अपना सबसे पहला तो एक ये वाला लो ब्रेक किया, हायर टाइम फ्रेम की रेंज, इसका कलर चेंज कर देते हैं, हायर टाइम फ्रेम की रेंज को ब्रेक किया नीचे की दिशा में, और कल जिस कैंडल ने सपोर्ट लिया था उसको भी ब्रेक कर दिया गया। इतनी सी कंफर्मेशंस के बाद में हमने इसके अंदर अपनी एक एंट्री ली। अब स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमने क्या किया कि कल की ये वाली जो कैंडल है, क्योंकि एक सपोर्ट और एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, हमने जस्ट इस सपोर्ट के ऊपर में यहाँ कहीं अपना स्टॉप लॉस शिफ्ट कर दिया। स्टॉप लॉस का जो एग्जैक्ट मेरा पॉइंट है वो 5272 का है। इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी करने के बाद में यहाँ पर इसको पेस्ट करते हैं 5272। चलिए इसका कलर चेंज कर देते हैं रेड। ओके, ये अपना एंट्री का एरिया बना जब प्राइस मेरा रिट्रेस होकर के डाउन साइड की तरफ गिरने लग गया। ओके, तो ये ओवरऑल अपना सेटअप है आज के दिन का। और टारगेट्स के लिए कोशिश हमारी ये रहेगी कि प्राइस का जो नियरेस्ट सपोर्ट हमको नजर आ रहा है, सो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर का लो हम इसको एज अ टारगेट के लिए कंसिडर कर रहे हैं। Okay, so thank you, good bye. And ये जो trade हमने अपना अभी एग्जीक्यूट किया है इसको रन होने देते हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है 5100 रुपीज़ के लगभग का हमारा प्रॉफिट इसके अंदर चल रहा है। कोई बड़ा मूवमेंट होगा या हम कोई एक्शन लेते हैं इसके अंदर तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। आई होप कि वीडियो से लगातार आप कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे, तो अपना प्यार यूं ही बनाए रखिए, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। एक अच्छी मूवमेंट इन्फो एज के अंदर आती हुई और प्राइस मेरा डाउन से बिल्कुल अप साइड की तरफ चला गया था, यानी कि मेरे एंट्री प्राइस तक, बट यहाँ से मेरा प्राइस ये नीचे की दिशा में गिर रहा है और अपने सपोर्ट्स को लगातार ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए बहुत से लोग कमेंट्स में हमसे पूछते हैं कि हम अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल क्यों नहीं करते और अपने टारगेट्स को क्यों ट्रेल करते हैं। बताने के लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आपके सामने। अगर हम अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करके हम थोड़ा सा नीचे ले आते यहाँ पर इस वाले जोन लेवल पर, तो क्या होता है, प्राइस रिट्रेसमेंट करता है, ये नेचुरल है, करेगा ही करेगा। विदाउट रिट्रेसमेंट मूव्स नहीं आती हैं प्राइस के अंदर। अब देखिए अगर हमने अपने स्टॉप लॉसेस को नीचे की दिशा में ट्रेल कर दिया, क्योंकि जब हम trade एग्जीक्यूट करने जा रहे थे तो सेफेस्ट जोन मेरी कौन सी थी, अपसाइड की।
वहाँ से हमने उसको उठा करके प्राइस हमने देख लिया कि ये नीचे की दिशा में चल रहा है, तो हम उसको उठा करके नीचे की तरफ लेकर के चले। प्राइस रिट्रेस होने आया, आपका स्टॉप लॉस लिया और वो गिर गया। ऐसा ही होता है। स्टॉप लॉस मेरा जो सेफ जोन है वो यही वाला जोन है। प्राइस अगर रिट्रेसमेंट भी होगी इसके अंदर, एंट्री लेने से पहले हमने ये कंफर्म किया या फिर एंट्री लेने से पहले हमने ये कैलकुलेट किया कि प्राइस की रिट्रेसमेंट कहाँ तक हो सकती है, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक। ओके, हम अपना स्टॉप लॉस एक जोन के ऊपर लगा देते हैं, जो कि आज का जो मेरा स्टॉप लॉस है ये हायर टाइम फ्रेम की मार्किंग को देखते हुए हमने ये अपना स्टॉप लॉस आज का कैलकुलेट किया और लगाया यहाँ पर। तो इस एग्जाम्पल से आप एक चीज़ सीख सकते हो कि स्टॉप लॉस को ट्रेल करना is not bad thing, but technically आप यहाँ पर एक रेड जोन में चले आते हो, मतलब लॉसेज होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। इसीलिए हम बोलते हैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करने का अगर आपका मन है तो स्टॉप लॉस को ट्रेल नहीं कर, ये अपना अपना प्रोस्पेक्टस हो सकता है, अपना अपना एक व्यू हो सकता है। मेरा व्यू क्या है इसको लेकर के कि अच्छा रहेगा अगर हम अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल बिना ट्रेल किए वहाँ पर अपनी क्वांटिटीज़ को कम कर दें, जिससे कि क्या होगा, हम पार्शियली प्रॉफिट्स की बुकिंग करते हुए चले जाएंगे और अपने स्टॉप लॉसेस को भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, हमारी टेक्निकल एनालिसिस वैसी ही रहेगी। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। एंड ओवरऑल इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है टेन थाउजेंड के अबव हम प्रॉफिट में ten thousand one hundred seventy rupees का। ओके, सो प्रॉफिट्स हमारे रनिंग्स हैं एंड कोई बड़ा मूव हमारे टारगेट्स तक प्राइस पहुंचता है तो आपको इन्फॉर्म करते हैं, अदरवाइज इस वक्त हम टेन थाउजेंड रुपीज़ प्रॉफिट में हैं। उम्मीद है कि प्राइस हमारा टारगेट्स लेवल तक पहुंच जाएगा एंड उसके पहले कहीं से भी, क्योंकि एक सपोर्ट जोन हमको नज़र आ रहा था यहाँ पर जब हम टारगेट्स अपने डिफाइन कर रहे थे, मे बी ये वाला जो सपोर्ट लिया गया है इसी जोन से लिया गया, तो प्राइस अगर अपनी इस लेवल को ब्रेक करती है तो नेक्स्ट सिंपल है कि प्राइस हमारा फाइव वन फोर वन या फाइव वन फोर जीरो तक पहुंच जाएगा। कोई मूव होता है तो इन्फॉर्म करते हैं। सो मेंबर्स, इन्फो एज का अपना ये स्टॉक सिलेक्शन आज जिस तरह से हमने इन्फो एज को सिलेक्ट किया था, बहुत अच्छा इसने मूव किया है। एंड फर्स्ट सपोर्ट जिसको हम काउंट कर रहे थे, जिस कैंडल को काउंट कर रहे थे कि वो कैंडल वहाँ से प्राइस मेरा रिजेक्ट हो सकता है, तो देखिए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर की लो को प्राइस ने ब्रेक कर दिया और अब नेक्स्ट सपोर्ट जो हमको इसके अंदर नज़र आ रहे हैं वो ये वाले हैं। बट अब हम ज़्यादा और एक्सपेक्टेशन इससे नहीं लगाएंगे और यहीं पर अपने प्राइसेस से एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। सो अब एक स्टॉपेज देखते हैं प्राइस के अंदर कहाँ से हम निकल सकते हैं एंड अब हम यहाँ से बाहर निकलेंगे, बिकॉज अभी तक हमारी पोजीशन देखिए रनिंग है एंड seventeen thousand seven hundred rupees के आसपास का प्रॉफिट हमारा, लगभग सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हमारा चल रहा है और अभी तक एक भी ऑर्डर हमने बाइंग के अपने नहीं लगाए हैं, कोई भी हमारा बाइंग ऑर्डर भी इस वक्त नहीं लगा हुआ है। सो जितनी भी क्वांटिटीज़ थी सारी की सारी हमारी एक्टिवेटेड हैं, सभी ऑर्डर्स मेरे रनिंग हैं, चल रहे हैं। सो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट है और अब हम यहाँ से बाहर निकलते हैं। तो वॉल्यूम्स को देखते हुए लग रहा है कि प्राइस यहाँ से एक सपोर्ट बना करके और यहीं से मे भी चांस है कि ये साइडवेज भी रह सकता है और नीचे की दिशा में भी जा सकता है।
तो अब हम यहाँ से बाहर निकलते हैं। 5127, ज़्यादा नहीं, 5127 पर यहाँ से हम बाहर निकलेंगे। ऑर्डर से बाहर निकलने की बारी, स्टॉप लॉस ऑर्डर अपना कैंसिल हो चुका है। And position book square of NSC, control V, 5127, perfect. And order, चलिए ऑर्डर हमारा लग चुका है। एंड अभी हम वेट करते हैं ऑर्डर हमारा लगा है या नहीं लगा है। लग चुका है, पेंडिंग ऑर्डर पड़ा हुआ है। एंड स्टॉप लॉस ऑर्डर मेरा ये कैंसिल है 150 क्वान्टिटीज़ का। सो पोजीशन बुक में चलते हैं और अब वेट करते हैं यहाँ से प्राइस में बाहर निकालेगा। ये पूरा जो गेम है सारा का सारा पेशेंस का है। सिर्फ और सिर्फ पेशेंस से काम नहीं चलेगा। एक सही एनालिसिस, मार्केट में बैठ करके एक सही डिसीज़न लेना, बिकॉज ये फाइनेंशियल मार्केट है। फाइनेंशियल मार्केट का मतलब पैसों से चलती है ये मार्केट। अगर आपके पास पैसा है तो मार्केट आपकी है, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो ये मार्केट किसी की भी नहीं है। कैपिटल को सेफ रखिए अपने पास। अगर आप मेरे वीडियोस देख रहे हो तो जहाँ तक हम समझ रहे हैं आप सभी लोग एक्सपीरियंस होल्डर traders हैं। इतना कॉमन सेंस सभी के पास होता है। अपनी साइकोलॉजी को मजबूत कीजिए, डिसीजन लेने की जो क्षमता है उसको और अच्छी तरह से इंप्रूव करने की कोशिश कीजिए। रनिंग मार्केट चल रही, एग्रेशन में नहीं आ जाना एकदम से। 150 क्वांटिटीज लगानी, 200 लगा देते हैं, 250 लगा देते हैं, कॉन्फिडेंस से प्राइस नीचे गिर जाएगा, कोई मायने नहीं आपके कॉन्फिडेंस के यहाँ पर। मार्केट चुटकियों में पलट जाती है। अब देखिए हमने यहाँ पर एक अपना बाइंग ऑर्डर लगा दिया है, देखिए प्राइस नहीं आया यहाँ पर। हो सकता है ना कि यहाँ से भी अपसाइड की तरफ चला जाए, किसी ने नहीं देखा है। मार्केट में आने वाली कैंडल में कोई नहीं जानता कि क्या होने वाला है। जितनी क्वांटिटीज़ थी सारी की सारी क्वांटिटीज़ हमारी निकल चुकी हैं। एंड ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है 17,625 रुपीज़ का प्रॉफिट आज के ट्रेडिंग सेशन से हमने अचीव किया है। एक बहुत अच्छा, एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमने आज के दिन अचीव किया है। एंड नौकरी देखिए वहाँ से भी डाउन साइड की मूवमेंट हमको कंटिन्यू दिखा रही है। एंड नेक्स्ट, नेक्स्ट जो इसके सपोर्ट पॉइंट्स बन रहे हैं 5085 या 5090 के बनेंगे। बट इंट्राडे के अकॉर्डिंग अब एक मूव कंप्लीट हो चुका है एंड अब हम यहाँ से बाहर निकल चुके हैं। जितनी भी क्वांटिटीज थी हमारी सारी की सारी देखिए बाहर हो चुकी हैं नौकरी के अंदर से। एंड ऑर्डर बुक एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग। देखिए 150 क्वांटिटीज़ का स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल है, 150 क्वांटिटीज़ का 5127 से हम लोग बाहर हैं एंड ये मेरा एंट्री का पॉइंट्स थे। सो ओवरऑल आज का ट्रेडिंग सेटअप ये था। आई होप कि आपने आज का ये trade एंजॉय किया होगा एंड कुछ ना कुछ इसे सीखा होगा। So thank you, good bye and we will meet again.